What's up everybody, welcome back to another new video. और आज के इस वीडियो में हम लोग वन पीस के एपिसोड नंबर 64 को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन दबा दो और इस वीडियो को एक लाइक कर दो। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करती, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस इंट्रो के बाद।
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि जो स्ट्रॉ हैट क्रू है वो लोग whisky pick आइलैंड पे जा रहे हैं, लेकिन हम लोग देखते हैं कि रास्ते में वहाँ पर बहुत ज़्यादा हेवी स्नो फॉलिंग होता है। जो नामी है वो कहती है कि थोड़ी देर पहले ही तो ये जो वेदर था वो बहुत ज़्यादा गर्म था, अभी स्नो फॉलिंग कैसे हो रहा है। उसके अगले सीन में हम लोग लूफी को देखते हैं, लूफी ने एक स्नोमैन बनाया है। तो जो उसप है वो आके ब्रैगिंग करता है और कहता है कि तुम्हारा जो स्नोमैन है ये तो बहुत ही ज़्यादा बेकार है। और उसके बाद उस अपने जो आर्ट की तारीफ़ करने लग जाता है और कहता है कि देखो मेरा कलाकारी। और उसके बाद उसब दिखाता है और कहता है कि ये है स्नो क्वीन, और वो सच में बहुत ज़्यादा सुंदर होता है। तो लूफी कहता है कि तुम्हारे स्नो क्वीन के अटैक कर सकता है। और उसके बाद वो अपने बैरल से एक वार करता है जिससे कि उसब का जो स्नो क्वीन का मूर्ति है वो टूट जाता है। तो उसब कहता है कि तेरी हिम्मत कैसी हुई मेरे स्नो क्वीन को तोड़ने की। और उसके बाद वो लूफी का जो स्नोमैन है उसे तोड़ देता है और वो दोनों मारपीट करने लग जाते हैं, एक दूसरे से फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। और इन दोनों को देख के ऊपर से नामी सोचती है कि इन दोनों में से इतना ज़्यादा एनर्जी कैसे आ रहा है, मेरे को तो ठंड लग रहा है इतना कि मैं हिल भी नहीं पा रहा हूँ। तो उसके बाद हम लोग मिस वेंसडे और मिस्टर नाइन को देखते हैं, वो लोग ठंड के मारे बहुत ज़्यादा काँप रहे हैं और वो लोग कहते हैं कि तुम लोग इतना ज़्यादा गरीब हो, क्या तुम्हारे शिप में एक हीटर भी नहीं है। तो जो नामी है वो कहती है कि क्या हो तुम लोग, जाओ जाके काम करो, तुम लोग हमारे इस शिप का गेस्ट नहीं हो। और उतने में ही नामी देखती है कि वहाँ का वेदर फिर से चेंज हो रहा है। वो देखती है कि वहाँ पर ऊपर से बिजली गिर रहा है और वो कहती है कि थोड़ी देर पहले तो ये स्नो ही था, उससे पहले थोड़ा सा गर्म था, अभी फिर से लाइटनिंग हो रहा है। उसके बाद देखते हैं कि वहाँ पर बहुत ज़ोर से तूफान बह रहा है। उन गेस्ट में से जो मिस वेंसडे है वो कहती है कि क्या तुम्हें पता भी है कि शिप किस दिशा में जा रहा है, क्या तुमने चेक भी किया है। तो नामी जाके जब चेक करती है वो देखती है कि बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रहा है, वो लोग जिस दिशा पे जाने वाले थे उसके उल्टे ही दिशा में जा रहा है। तो नामी वहाँ पर जितने सारे लोग हैं सब लोगों को कापे लगा देता है, सांजी, लूफी, उसब सब लोग इधर से उधर दौड़ रहे हैं। वहाँ पर जो दो गेस्ट है उन लोगों को भी बाहर भेज देता है, जाके शवल मारो, जाके वहाँ पर जो स्नो है उसे बाहर फेंको। सब लोग जब इतने जल्दबाजी में काम कर रहे हैं, हम लोग देखते हैं कि जो जोरो है वो आराम से सो रहा है। और उसके बाद जो उसब है वो कहता है कि नामी देखो जो वेदर है वो क्लियर हो रहा है, मतलब जो वेदर है वो क्लियर हो गया है, ऊपर से सूरज निकला है और दिन भी बहुत ज़्यादा साफ हो गया है। उसके ही थोड़ी ही देर में हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर चारों तरफ से कोहरा आ रहा है और कोहरा ने चारों तरफ से उन लोगों के शिप को ढक दिया है। जो नामी है वो कहती है कि ये किस तरह का वेदर है, ये जो ग्रैंड लाइन है ये तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक समुंदर है, क्योंकि हर सेकेंड में यहाँ का वेदर चेंज होते रहता है।
इसके थोड़ी देर पहले एक था, उसके दो सेकंड बाद ही एक और वेदर आ जाता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि उन लोगों का जो गोइंग मैरी है वो एक बहुत ही बड़े पत्थर से टकराने वाला होता है, लेकिन सांजी, नामी और उसप ने बहुत ही कोशिश करके उन लोगों के शिप का डायरेक्ट टक्कर होने से बचा लेता है और उन लोगों का जो शिप है वो साइड से चला जाता है। और इतने टाइम से, एक दो घंटे से इतना ज़्यादा मेहनत करने के बाद सब लोगों का हालत टाइट हो जाता है और सब लोग डेक में ही सो जाते हैं और ये वाला सीन भी पर कट हो जाता है। और उसके थोड़ी देर बाद हम लोगों को एक क्लियर वेदर दिखाया जाता है और उसके बाद हम लोग जोरो को देखते हैं, जोरो का नींद टूटता है और वो कहता है कि क्या मस्त नींद आया है। और वो उठने के बाद देखता है कि सारे के सारे जो लोग हैं उस शिप के सब लोग डेक पे लेटे हुए हैं। तो जो जोरो है वो कहता है कि क्या तुम लोग इतना ज़्यादा लेजी क्यों हो, माना कि अभी वेदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है लेकिन तुम दिन में ही सो रहे हो। और उसके बाद वो नामी को कहता है कि क्या तुम्हें पता भी है हम लोगों का जो शिप है वो राइट ट्रैक पे है या फिर नहीं। तो सब लोगों को गुस्सा आ जाता है, साले तू इतने टाइम से सो रहा था और हम लोगों को ज्ञान पेल रहा है। और उसके बाद वो उन दो गेस्ट को देखता है और वो कहता है कि तुम लोग कौन हो। तो जो लड़की है वो कहती है कि मेरा नाम है मिस वेंसडे और जो लड़का है वो कहता है कि मेरा नाम है मिस्टर नाइन। तो जो जोरो है वो कहता है कि तो, और उसके बाद हम लोगों को लूफी को दिखाया जाता है। लूफी कहता है कि हम लोग whisky pick आइलैंड पे जा रहे हैं उन लोगों को घर छोड़ने के लिए। तो जो जोरो है वो कहता है कि ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा क्यों लग रहा है तुम लोगों के नाम में कुछ गड़बड़ है, लगता है मैंने कहीं पर सुना है। और जब वो ये सब कुछ बोल ही रहा होता है उसके पीछे से नामी आ जाती है और आने के बाद जोरो के सर में एक बहुत ही ज़ोर से टपली मारती है। तो जो जोरो है वो कहता है कि क्या रे किसने मारा बे। और जब हम लोग नामी की तरफ देखते हैं, हम लोग देखते हैं कि नामी के शरीर से सुपर सैयन की पावर निकल रहा है। और उसके बाद हम लोग जोरो को देखते हैं, जोरो के शरीर से लेजेंडरी सुपर सैयन की पावर निकल रहा है। लेकिन जब जोरो कहता है कि क्या हुआ मुझे मारा कि, उसके बाद नामी और भी बहुत बहुत ज़्यादा मारती है और उसका खोबरा तोड़ देता है। और उसके बाद हम लोग जोरो को देखते हैं, जोरो रो रहा है अपने सर को पकड़ के। और जो नामी है वो कहती है कि टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं, हम लोग आइलैंड पे पहुंच गए। और उसके बाद ही हम लोग देखते हैं कि whisky pick आइलैंड को, whisky pick आइलैंड एक थोड़ा सा अजीब आइलैंड है जहाँ पर हम लोग को कैक्टस जैसे कुछ बड़े बड़े मूर्तियाँ दिख रहा है। तो जो लूफी है वो कहता है कि चलो हम लोग जाएंगे whisky pick आइलैंड पे, लेकिन जो उसप है वो उसे डर लगने लग जाता है और वो कहता है कि क्या हुआ अगर वहाँ पर मॉन्स्टर रहे तो। तो जो लूफी है वो कहता है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम लोगों को पता नहीं मॉन्स्टर है या फिर नहीं, हम लोग जाएंगे उसके बाद ही हम लोगों को पता चलेगा। तो उसके बाद जो लूफी है वो कहता है कि अगर वहाँ पर मॉन्स्टर हुए भी तो हम लोग उनसे फाइट करेंगे। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि उस आइलैंड में बहुत सारे लोग दूर से छुप छुप के उन लोग के शिप को देख रहा है और वो लोग कहते हैं कि देखो एक पायरेट शिप आ रहा है। और उसके बाद वहाँ पर जितने सारे लोग हैं उस आइलैंड के सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं। और उसके बाद हम लोग स्ट्रॉ हैट क्रू को देखते हैं, हम लोग देखते हैं कि जो स्ट्रॉ हैट क्रू है वो लोग भी फाइट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। लेकिन जब वो लोग फाइट स्टार्ट ही करने वाले होते हैं, हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर जितने सारे लोग हैं उस आइलैंड पे जितने सारे लोग हैं सब लोग सेलिब्रेशन करने लग जाते हैं और कहते हैं कि welcome welcome whisky big island पे आप लोगों का स्वागत है।
और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो लोग पायरेट का स्वागत कर रहे हैं। जो लूफी है वो कहता है कि क्या वो लोग हमें हीरो मानते हैं, तो सब लोग कहते हैं कि brave warrior of the sea please आ जाओ, वेलकम whisky pick आइलैंड पे आप लोगों का स्वागत है। तो उसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं लूफी का जो टीम है वो वहाँ पर उतरता है और उतरने के बाद देखते हैं वहाँ पर जितने सारे लोग हैं सब लोग बहुत ज़्यादा वेलकमिंग है, बहुत ही ज़्यादा हार्टफेल्ट वेलकम करते हैं उन लोगों का। और वो लोग कहते हैं कि हम लोग पायरेट का बहुत ज़्यादा सम्मान करते हैं और उन लोगों का वेलकम भी करते हैं। हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर उस शहर का मेयर खुद आ चुका है जिसका नाम है इगारापुई, और वो कहता है कि हमारा जो शहर है वो लिकर के लिए मतलब दारू के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, क्या हम लोग एक पार्टी थ्रो कर सकते हैं तुम लोगों के लिए? अगर तुम लोग बुरा ना मानो तो तुम्हारा जो टेल है, तुम्हारा जो एडवेंचर का स्टोरी है वो हमें बता सकते हो। तो वहाँ पर जो तीन इडियट है वो लोग मान जाते हैं और वो तीनों कहते हैं कि हाँ हम लोग ज़रूर बोलेंगे, हम लोग ज़रूर बोलेंगे। तो उसके अगले सीन में हम लोग नामी को देखते हैं। नामी जाती है उस मेयर इगोरोपोई के पास और कहती है कि ये जो लॉक पोज है इसे सेट होने में कितना ज़्यादा टाइम लगेगा। अभी मैं तुम लोगों को बता देता हूँ ये लॉक पोज कैसे काम करता है। हर एक जो आइलैंड है वहाँ पर जाके उन लोगों को रुकना पड़ता है। किसी आइलैंड में एक घंटे में उसका जो लॉक पोज है वो सेट हो जाता है, किसी आइलैंड में कुछ दिन लग जाते हैं। तो वो पूछ रही है कि ये जो लॉक पोज है उसे अगले आइलैंड का लोकेशन सेट होने में कितना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो जो इगरप्पो है वो कहता है कि अरे ये सारे के सारे फाउल बातों को छोड़ दो, हम लोग पार्टी स्टार्ट करने वाले हैं, चलो पार्टी को एंजॉय करते हैं। और ये वाला सीन भी पर कट हो जाता है। उसके अगले सीन में हम लोग को पार्टी दिखाया जाता है। वो लोग बहुत ज़्यादा पार्टी कर रहे हैं, दिन से लेकर रात तक हो जाता है। लूफी जो है वो खाना ठूसे ही जा रहा है, जो सांजी है वो बहुत सारे लड़कियों को पटाने की कोशिश कर रहा है, और जो उसब है वो बहुत बड़ी बड़ी फेंक रहा है सब लोगों के सामने और ऐसे दिखाता है कि वही सबसे बड़ा खतरनाक पायरेट है। जो नामी है वो बैठी रहती है लेकिन ड्रिंक नहीं करती, लेकिन जो मेयर है वो कहता है कि ड्रिंक कर सकते हो, ये जो ड्रिंक है ये स्पेशल ड्रिंक है और बाकी के ड्रिंक की तरह नहीं है। और उसके बाद वो कहता है कि एक लाख बेरी इनाम है जो कि ड्रिंक में फर्स्ट आएगा। और जो जोरो है वो भी ज्वाइन करता है इस कंपटीशन में। तो सब लोग एक एक करके हार रहे हैं। और उसके बाद हम लोग आखिर में देखते हैं कि तीन लोग बचे हुए हैं और उन तीन लोगों में से जो जोरो है वो बारह ग्लास जूस पी लेती है, लेकिन जो नामी है वो पंद्रह ग्लास पी लेती है और उसके बाद ज़ोरो बेहोश हो जाता है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि नामी प्राइस मनी के लिए और भी ज़्यादा पी रही है और जो आखिर में एक लड़की है वो नहीं पी पाती और जो नामी है वो पी जाती है। और उसके अगले ही सीन में हम लोग देखते हैं कि जो नामी है वो बेहोश हो जाती है इतना ज़्यादा पीने के बाद और नामी फर्स्ट भी हो जाती है। और उसके अगले ही सीन में हम लोग सांजी को देखते हैं। सांजी पंद्रह बीस लड़कियों के बीच में बैठा हुआ है और सब लोगों को पटाने की कोशिश कर रहा है और वो भी बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता है और ड्रिंक करने के बाद एक लड़की के पैर में ही सो जाता है और कहता है कि क्या ये पैराडाइज है, क्या मैं स्वर्ग में हूँ। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि एक एक करके सारे के सारे जो स्ट्रॉ हैट क्रू है सब लोग बेहोश हो जाते हैं खाना खा के। जो लूफी है वो भी सो जाता है क्योंकि उसने बहुत सारा खाना खा लिया है और ये वाला सीन वहीं पर कट हो जाता है। तो उसके अगले ही सीन में हम लोग देखते हैं कि जब सारे के सारे स्ट्रॉ हैट पायरेट के क्रू सो जाते हैं, वहाँ पर उस टाउन के जितने सारे क्रिमिनल लोग हैं, मतलब उस शहर का जो मेयर है इगरपोई, जो दो गेस्ट थे मिस्टर नाइन और मिस वेंसडे वो भी आता है और वहाँ पर जो एक लड़की थी जो नामी के साथ कंपटीशन कर रही थी वो भी आता है, उसका नाम है मंडे। मतलब इन सब लोगों का ये कोड नेम है और सब लोग कहते हैं कि हम लोगों के पास खाना पहले से ही कम है इस शहर में और उन लोगों को इतना ज़्यादा खाना खिला दिया, अब हम लोग क्या करेंगे अगर उन लोगों के पास पैसे नहीं हुए तो। तो जो मेयर इगरप्पो है वो कहता है कि ये देखो, ये जो बाउंटी का जो वांटेड पोस्टर है इसमें लिखा हुआ है, इसका नाम है मंकी डी लूफी और इसके ऊपर थर्टी मिलियन बेरीज का इनाम है। तो वो लोग कहते हैं कि थर्टी मिलियन बेरीज तो हम लोग क्या करेंगे? तो वो कहता है कि अगर हम लोग ये जो पायरेट है उन लोग को मार देते हैं तो उन लोगों का वैल्यू थर्टी परसेंट कम हो जाता है, लेकिन हम लोग ऐसा नहीं होने दे सकते, हम लोग ज़िंदा उन लोगों को पकड़ेंगे और पकड़ के हम लोग उन लोगों को गवर्नमेंट के हवाले कर देंगे। वो लोग जब ये सब कुछ डिस्कस कर रहे हैं उन लोगों को किसी की आवाज़ सुनाई देता है और वो लोग देखते हैं कि वो लोग जहाँ पर खड़े हुए हैं उन लोगों के ऊपर जो बिल्डिंग है उस बिल्डिंग के ऊपर से कोई बोल रहा है और वो ज़ोरो होता है और वो कहता है कि क्या तुम लोग उन लोगों को छोड़ सकते हो, अपने क्रूमेट को छोड़ सकते हो, क्योंकि उन लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत किया है आज, उन लोगों को थोड़ा सा सोने दो। और उसके बाद ज़ोरो कहता है कि यहाँ पर कितने सारे लोग हैं, यहाँ पर तो बहुत सारे बाउंटी हंटर है, लगता है सौ से ऊपर है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम सारे के सारे लोगों के साथ फाइट करूँगा, तुम सारे के सारे बारोक वर्कर्स हो ना। और ये सुनने के बाद वहाँ पर जितने सारे बाउंटी हंटर थे सब लोग चौंक जाते हैं और कहते हैं कि हमारे कंपनी का नाम तुम्हें कैसे पता है। तो जो ज़ोरो है वो कहता है कि एक टाइम पे मैं भी बाउंटी हंटर हुआ करता था और तुम लोगों का जो बारोक कंपनी है वो मेरे पास आया था मुझे रिक्रूट करने के लिए, पर मैंने ना कर दिया था। और उसके बाद कहता है कि क्या ये कोई सीक्रेट है, तुम लोग तो एक दूसरे के नाम भी नहीं जानते, सब लोगों को कोड नेम से बुलाया जाता है, यही है ना तुम्हारे कंपनी का सीक्रेट। तो उस शहर का जो मेयर इगोरोपुई है वो कहता है कि तुमने हमारा सीक्रेट जान लिया, कोई बात नहीं, अभी तुम्हें मरना पड़ेगा, हमारे जो कैक्टस स्टोन है वहाँ पर एक और ग्रेप स्टोन लगेगा तुम्हारे नाम का। और उसके बाद वो दिखाया जाता है हम लोगों को कैक्टस स्टोन को, और हम लोग देखते हैं कि कैक्टस स्टोन के ऊपर जो हम लोग कैक्टस के कांटे सोच रहे थे वो सारे के सारे ग्रेप स्टोन है, उन लोगों ने कितने सारे लोगों को मारा है। और उसके बाद वो जो इगरप्पो है वो चिल्ला के कहता है कि उसे मार डालो, और जब वो उंगली दिखाता है देखता है कि ज़ोरो तो वहाँ पर है ही नहीं, वो वहाँ से गायब हो जाता है। सब लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, सब लोग कहते हैं कि हम लोगों के आंखों के सामने ही तो था, अभी अभी कैसे डिसअपियर हो गया। और देखते ही देखते वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ही ज़्यादा शांत हो जाता है, वहाँ से थोड़ी थोड़ी हवा बहने की आवाज़ सुनाई देता है, सब लोगों को बहुत ज़्यादा डर लगने लग जाता है। और इसी पॉइंट पे ये वाला एपिसोड खत्म हो जाता है। तो मिलता है एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।